अपने से ताकतवर दुश्मन को चड़ना अपनी तबाही को नियोता देना है लेकिन एरान लगातार अमारिका को उक्सा रहा है एरान ने अब अमारिका पर बहुत बड़ा हमला कर दिया है इस हमले के बाद अमारिका एक बड़े मिशन की तैयारी में लगा हुआ है और उसका अगला टार्गेट एरान का कोई शेहर हो सकता है पोतिन ने जिस दिन रूस के राश्च्रपती पद की शपत ली थी ठीक उसी दिन पोतिन ने एक और शपत भी ली थी यह शपत थी अमेरिका का विनाश वो अमेरिका जिसने सोवियत संग जैसे बड़े और विशाल देश के टुकडे टुकडे कर दिये उसी विशाल देश में पैदा हुए पुतिन ने अपनी आँखों के सामने अपने देश को बढ़ते और बिखरते तबाह और बर्बाद होते हुए देखा ये दर्द और तकलीफ पुतिन जैसे राश्रवादी लीडर की आँखों में आज भी नजर आती है और इसलिए पुतिन ने एक सपना देखा एक कसम खाए कि अमेरिका का भी वही हाल करेंगे जो सोवियत संग का हुआ था यानि जैसे को तैसा जवाब देंगे और पुतिन ने अपने इस सपने को साकार करने के लिए अपना एक जिगरी दोस्त चुना है जिसका नाम है इरान इरान भी पहले से अमेरिका का सताया हुआ है और चानक के नीथी के मताबिक दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है और इसी कूटमीती पर चलते हुए रूस इरान की हर वो मदद कर रहा है जिससे अमेरिका का विनाश हो सके और यह विनाश भी शुरू हो चुका है इरान ने अमेरिका पर 24 घंटे के अंदर दो बड़े हमले किया है इस हमले में अमेरिका के एक कॉंट्रेक्टर की मौत हो गई है और अमेरिका के पांच सैनिक घायल हो गए है काफी परिशान और बेचैन देख रहे हैं इन सब सिवालों का जवाब हम आपको देने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका पर किये गए इरान के ताबर तोड हम लेखी पोतिन की जिंदगी का एक ही मकसद है अमेरिका को निस्तो नाबूत करना 23 मार्च को इरान के एक ड्रोन ने सीरिया के अंदर नौर्थीस्ट हिस्से में कोनोकों में एक एर स्ट्राइक की इसी हमले में अमेरिका का एक कॉंट्रेक्टर मारा किया 45 मिनट के अंदर इरान ने दो हमले कर दिये पहला हमला रात 10 बच कर 49 मिनट पर किया और दूसरा हमला रात 11 बच कर 23 मिनट पर किया और इसके बाद अगले दिन 24 मार्च को एरान ने ड्रोन्स हमलों और एर स्ट्राइक्स की जड़ी लगा दी और अमेरिका का बेस पूरी तरह से काप गया अमेरिका के कई सैनिक बुरी तरह घाल हो गए लेकिन हर किसी के मन में सबसे बड़ा सवाल ये ओठ रहा है कि आखिर इरान ये सफल हमला कैसे कर सका दुनिया के जिस भी कोने में अमेरिका का बेस होता है और अमेरिका के सैनिक होते हैं, कोई एर स्ट्राइक सफल नहीं हो सकती है, क्योंकि वहाँ पर अमेरिका अपने सैनिकों की जान के हिफाज़त के लिए बैतरीन एर डिफेंस सिस्टम लगाता है. लेकिन आखिर कैसी इरान ने अमेरिका के एर डिफेंस को फेल कर दिया? दरसल अमेरिका ने सीरिया में अपने एर बेस में शोरार्ड एर डिफेंस सिस्टम लगाया हुआ है. शोरार्ड यानि एवेंजर शॉर्ट रेंज एर डिफेंस सिस्टम. क्या है ये शोरार्ड? ज़रा पहले इसकी तस्वीरें और मारक शम्ता पर गौर कीजिए. ये हैं अमेरिका का शोरार्ड एर डिफेंस सिस्टम. ज्यादा तर जब अमेरिका के एर डिफेंस सिस्टम की बात आती है तो लोकों को पैट्रियाट और नेसम्स के बारे में जरूर याद आता है. लेकिन अमेरिका का ये Air Defense शोराड भी अमेरिका की वायू रक्षा प्रणाली में एहम भूमी का अदा करता है जरा देखिए शोराड से निकलने वाली मिसाइलें कैसे लॉंचर से बाहर निकल कर दुश्मन की बलेस्टिक मिसाइल ट्रोन या फिर फाइटर जेट्स पर हमला करके उनको नस्तो नाबूद करने की क्षमता रखती है शोराड एयर डिफेंस अपने लॉंचरों से जो मिसाइलें लॉंच करता है वो क्रूज मिसाइल को नश्ट करने में भी माहिर होती है अमेरिका के सैनिकों के हिफासत के लिए सीरिया में इस रक्षा प्रणाली की तैनाती 2021 के फरवरी महीने में की गई थी इसमें एक समय में च्यार राउंड फायर होते हैं अमेरिका ने रूस के खतरनाग ड्रोन अटैक का मुकाबला करने के लिए योकरेन को भी एर डिफेंस सिस्टम सौपा है इसके अलावा स्वीडन और नॉर्वे भी इससे एर डिफेंस सिस्टम का इस्तिमाल करते हैं अमेरिका के एर डिफेंस में भारी चूप की वज़े से अमेरिका की कई सैनिक घायल हो गए और एक नागरिक भी मारा किया लेकिन अमेरिका के अकबार अपने देश की छवी का बचाओ करने में जुटे हुए The New York Times ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि हमले के समय नाटो गटबंधन के एर बेस की प्रात्मी क्वायू रक्षा प्रणाली पूरी तरह से चालू नहीं थी अमेरिका के अकबारों की ये प्रतिक्रिया हास्यास्पद और पूरी तरह से हैरान करने वाली है अगर एर डिफेंस सिस्टम सही समय पर चालू ही नहीं हो पाए तो ऐसे एर डिफेंस सिस्टम से क्या फाइदा है ये अमेरिका की बहुत भारी चूक है आईए जरा एक नजर तोड़ाते हैं कि आखिर इरान के वो कौन से ड्रोन हैं जिन्होंने योक्रेन के अंदर भी भारी तबाही मचाई और अमेरिका की नाक में भी दम करके रखा है इसमें तीन ड्रोन शामिल रहे जिसमें मोहाजर 6, शाहिद 129, शाहिद 191 ड्रोन शामिल है ये ड्रोन सर्विलांस के साथ दुश्मन पर बम गिराने का काम कर सकते हैं इरान का ड्रोन शाहिद 191 अपने डेजाइन की वज़़े से काफी खतरनाक माना जाता है शाहिद 191 ड्रोन की लंबाई 2.7 मीटर, विंग स्पैन 7.31 मीटर होती है शाहिद 191 ड्रोन 350 किलोमेटर प्रती घंटे के रफतार से उडान भर सकता है इसकी ओपरेशनल रेंज 1500 किलोमेटर है, टार्गेट को तबाह करने के लिए 100 किलो के दो बम ले जा सकता है ये कुल 500 किलो वजन के साथ उडान भर सकता है शाहिद 191 ड्रोन 25,000 फीट की उचाई तक उड़ सकता है शाहिद 191 ड्रोन 4.5 घंटे तक उड़ सकता है दोनिया इरान की ड्रोन टेक्नलोजी देखकर हैरान है तो रूस के राश्टोपती व्लादे मेर पोतन तो इरान की ड्रोन पावर के मुरीद बन चुके है दरसल ये तो इरान के बदले की शुरुबात है इरान एक बदले की आग में जल रहा है ये तस्वीर देखिए जो जनवरी 2020 में पूरी दुनिया में चर्चा का विशय बन गई थी जब इरान के सुप्रीम लीडर अली खामेनी की आँखों में आसू थे और जब इरान के प्रधान मंत्री भी आसू बहा रहे थे ये तस्वीर उस घटना के बाद की है जब अमेरिका ने हेलफ फायर मिसाइल से जनरल कासम सुलिमानी की हत्या कर दी थी तब से आज तक इरान के सुप्रीम लीडर बदले की आग में चल रहे है रूस की सरपरस्ती में इरान, अमेरिका और एजरायल पर हमले की पूरी तयारी कर रहा है अब एक कुछ वक्त पहले ही इरान की सरकारी टेलिविजन ने एक खतरना क्रूज मिसाइल के परीक्षण की तस्वीरें भी जारी कर दी थी एतना ही नई, साल 2022 के नवंबर के महीने में भी एरान ने हाईपरसोनिक बलेस्िक मिसाइल के परीक्षण का दाबबा किया था तरसल एरान ने तब भी ये दाबा किया था कि यह हाईपरसोनिक मिसाइल ऐसी है जो किसी भी एयर्डिफंस को भीड सकती है अजिए इन के ज़न मुहें इन अजए लेग लेगान, जब दोजे हां, के लगाने मुहें एकंछा सामाना हा रुड सामाना, रे विजए उय करो दुड दिव दूल दौ दौन मेता है, अनम अजए लिए दुडूल। अन पनलप हम मौशदी दिर्ओ झरड शपन मौशफ दिये। और दिराब रूजयों मौशध- blueम परी दा ju można मौशध्ता ले जराफ…? अने कम उडेतनी फोट्राव 싸ն इरान की हिम्मत इतनी बढ़ चुकी है कि वो अमेरिका के पूरो राश्रपाती डोनल्ड ट्राम्प और पूरो विदेश मंत्री माईक पूंपियों को भी जान से मारमे की धमकी दे चुका है। मिडल इस्ट में अमेरिका का सबसे बड़ा रणनलितिक दोस्त तो इस्राइल है और इस्राइल को भी इरान ने टार्गेट पर ले रखा है। इस्राइल के लिए सबसे बड़ी चिंता का सबब ये क्रूज मिसाइल बनी हुई है क्योंकि ये 1650 किलोमीटर तक वार कर सकती है। जबकि इरान के वेस्टन बॉर्डर के पास मौजूद शहर खुर्रमाबाद से इस्राइल की राजधानी जेरुशलम की दूरी सिर्फ और सिर्फ 1520 किलोमीटर ही है।